अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ ruqaya, आप देख रहे हैं pyariruqaya ka kitchen। आज मैं आपके साथ जालीदार सुपर सॉफ्ट बहुत बड़ी बड़ी बेकरीज़ की सुपर हिट रेसिपी शेयर कर रही हूँ। छोटी सी रेसिपी है। आखिर doughnuts में सॉफ्टनेस क्यों नहीं आती है, जाल क्यों नहीं बनता है? आ, दो दिन तक तीन दिन तक आप लोग इसको रखेंगे ना, इसका सॉफ्टनेस ख़त्म नहीं होगी। और चॉकलेट में ऐसी क्या चीज़ें ऐड करनी है कि चॉकलेट में अगर हम लिक्विड कलर से कोई सा भी कलर बनाना चाहें तो वो फटे ना, किस तरीके से उसको हैंडल करना है, ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ इंशाअल्लाह ताला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्का सा नीम गर्म दूध आधा कप मेजरिंग वाला, यहाँ पर मैंने ले लिया है ईस्ट और मिल्क पाउडर और हमारी पाउडर शुगर, तीनों चीज़ें ली हैं, मिल्क के अंदर ऐड कर दी हैं, अच्छे तरीके से मिक्स किया है कुछ सेकंड्स के लिए। वन थर्ड कप ऑयल ऐड कर दिया इसके अंदर, ठीक है। और मेजरिंग वाले जो कप्स होते हैं अच्छे से इसको मिक्स किया है हैंड विस्क के ज़रिए। अब यहाँ पे ऐड कर देंगे दो अंडे की जर्दी, कोशिश कीजिएगा सफ़ेदी बिल्कुल इसके अंदर ना जाए और ना हम यूज़ करेंगे, ठीक है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो आ, मिल्क है ना वो हल्का सा वार्म, मतलब हल्का सा गर्म होगा। चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद हमने ले लेना है 250 ग्राम मैदा, दो कप होगा, ठीक है। और यहाँ पर हाफ टी स्पून ब्रेड सॉफ्टनर का ऐड आपने लाजमी से करना है, इससे आप लोगों के जो doughnuts है कमाल के बनेंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करना है, मैं स्पैचुला से मिक्स कर रही हूँ। अच्छा, अगर आपको यहाँ पे लगे कि हम ये रेसिपी बिल्कुल आंख बंद करके आप लोग बना सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। अच्छा, जो इसकी डो का वेट आएगा मैं सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों के लिए साथ भी बिल्कुल परफेक्ट बने, बिल्कुल प्रॉब्लम ना करें। अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अगर आपको लगे डो बहुत सख्त है तो वन टेबल स्पून वार्म मिल्क, अगर आपको लगे डो बहुत हल्की होगी तो दो से तीन चम्मच आपने इसमें मैदे की ऐड करने हैं, इससे ज़्यादा कुछ भी ऐड नहीं करना, अदरवाइज़ ये परफेक्ट रेसिपी है। नीडिंग करेंगे तकरीबन बारह मिनट, बारह से चौदह मिनट इस तरह से आपने अच्छे तरीके से नीडिंग करनी है, इसी से परफेक्ट जाल बनेगा। अच्छा, ये डो बनेगी साढ़े चार सौ ग्राम तक की डो बनेगी और मैं जो इसका एक डो donut बना रही हूँ ना वो तकरीबन पचास ग्राम, मैंने टोटल पचास ग्राम रखा है, कोई फिफ्टी वन, फिफ्टी टू इस तरह से हो गया। तो मैंने सब इस एक ही तरह मेजर करके किए हैं। जब आप लोग ऑर्डर वर्क करते हो ना तो उसमें हर एक को एक जैसी चीज़ जानी चाहिए, इसमें अपनी मर्ज़ी नहीं होती, तो घर में तो चल जाता है, छोटा बड़ा हो जाता है। ओके, अब इसके अंदर ग्यारह doughnuts बनेंगे। जो एक ग्यारहवां doughnuts था ना उसका साइज़ हो गया था फोर्टी फोर, ठीक है, बाकी बने थे fifty one, fifty one, fifty two, fifty इस तरह से, ठीक है। तो ग्यारह doughnuts बन जाते हैं। इस रेसिपी को भी आप लोग हाफ कर सकते हो तो आप लोगों के छः doughnuts इजीली छः से सात doughnuts बन जाएंगे, ठीक है। पर रेसिपी को प्रॉपर आप लोगों ने हाफ करना है, ठीक हो गया। अच्छा, जिस प्लेट में आप, आप रखोगे उसमें आपने अच्छे तरीके से मैदा डस्ट करना है, हल्का सा ऊपर से ऑयल लगाना है, उसको प्रेस करना है doughnuts को, और क्लिंग रैप से या इस तरह के शॉपर्स बैग्स साढ़े तीन सौ रुपये किलो के जी मिलते हैं, मैंने बड़े छोटे हर साइज़ के मंगवाए होते हैं, वो लगाकर आपने थर्टी मिनट का वेट इसको वेट करना है।
ओके, थर्टी मिनट से ज़्यादा आपने टाइम नहीं देना, ओवर राइज हो गए तो ये बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे, ठीक है। अब वन एम नोज़ल लिया है, इसमें हल्का सा मैदे को डस्ट करें ताकि ईजिली हम होल कर सकें। इतने ज़्यादा स्टेबल होंगे ना कि आपको होल करते हुए मसला नहीं होगा, ठीक है। लेकिन आपने मैदा में इसको डस्ट करते जाना है। ये देखिए माशाल्लाह टॉप पे इसलिए शाइन है कि हमने ऑयल लगाया था, इसलिए शॉपर के साथ भी ये चिपके नहीं थे। अब यहाँ पर इतना ऑयल गरम करना है जैसे कि हम लोग एक बार ऑयल को गरम कर लो हल्का सा, फिर बंद कर दो। जैसे ही हम लोगों ने doughnuts डालने होंगे ना उस टाइम हल्की सी फ्लेम रखनी है, दाने वाली फ्लेम, ठीक है। और जैसे ही आपका एक मिनट गुजरेगा ना तो आपने इसको टर्न कर देना। टर्न लाजमी करना है ताकि वो जब टर्न होता है ना तब वो राइज होता है, तब वो फूलता है। ये चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और आपने कोशिश करनी है शाशलिक स्टिक या कोई भी स्टिक से आपने काम करना है, आपने कोई भी चम्मच वगैरह यूज़ नहीं करना इसकी शेप होल्डिंग के लिए, ठीक है, या टर्न करने के लिए, या इस तरह का भी आप लोग ले सकते हो, ठीक है। सो, यहाँ पर मैंने सारे बैच को जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से रेडी कर लिया। अब आपकी मर्ज़ी है कि आप लोग इसको डार्क कलर देना चाहो, लाइट कलर देना चाहो, लेकिन देखो इस तरह से आपने इसको हिलाते रहना है और टर्न करते रहना है, ठीक है। जब बहुत प्यारा सा गोल्डन सा कलर चाहिए हो तो रख लीजिएगा, लाइट कलर चाहिए हो तो भी कोई मसला नहीं है। ये बहुत परफेक्ट रेसिपी है जो मैंने शेयर की, ठीक हो गया। तो यहाँ पर जो है ना जैसे ही ना मैंने छोटे छोटे जो बॉल्स थे मैंने वो भी ऐड कर दिए थे और मैंने इनको निकाल लिया था। अब इनको प्रॉपर ठंडा होने देना है, इसके ऊपर की आइसिंग करने के लिए इसको प्रॉपर से आपने ठंडा करना है। तो यहाँ पर ये प्रॉपर आइसिंग करने के लिए जो है ना मैंने यहाँ मिल्क चॉकलेट ले लिया है। मिल्क चॉकलेट को मैंने माइक्रोवेव किया है two tablespoon, two fifty gram milk chocolate थी, टू टेबल स्पून इसमें ऑयल ऐड किया है और इसको डबल, डबल बॉयलर पे मेल्ट कर लो। मैंने माइक्रोवेव किया है और इसको आपने कोट कर लेना है। अच्छा, अगर तो doughnuts हुए आपके गर्म तो ये इसके ऊपर से स्लिप कर जाएगी, ठीक है, ये अपनी शेप होल्ड नहीं करेगी जो हमने चॉकलेट बनाई है। ये तो हो गई मिल्क चॉकलेट। अब बात आती है वाइट चॉकलेट जो कि बहुत सारे लोगों से हैंडल नहीं होती। आज बड़ी प्यारी ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और इंशाल्लाह आप लोगों के ना ये जो बेकिंग के ना ये बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखो मैंने लिया दोनों चॉकलेट जो है ना, मिल्क चॉकलेट वाइट और मिल्क चॉकलेट दोनों बेक हाउस की हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैंने ना मिल्क चॉकलेट के अंदर वन टू फिफ्टी ग्राम मैंने मिल्क चॉकलेट लिया वाइट, इसके अंदर मैंने टू टेबल स्पून ऐड कर दिया यहाँ पर ऑयल। ऑयल मैंने जब ऐड किया ना तो ऑयल को मैंने हल्का सा गर्म था ऑयल जब मैंने इसके अंदर ऐड किया। और कौन सा ऑयल ऐड किया, जिसमें मैंने doughnuts बना रही थी वही गर्म हुआ हुआ था ना पड़ा हुआ, मैंने वही वाला ऐड किया इसके अंदर। अब इसको ना वाइट कलर दे दिया, हम चौदह अगस्त की थीम बना रहे थे। तो अब क्या करना है, इसके अंदर लिक्विड कलर हमने ऐड किया तो जाहिर सी बात है जैसे ही आप लोग इसको मिक्स करोगे स्प्लिट हो जाएगी, फट जाएगी ये। फिर हमें क्या करना है, तो फिर आपने परेशान नहीं होना, आपने अच्छे से इसे मिक्स करना है। तो ये हल्का सा ना लाइट ग्रीन सा कलर आएगा डार्क ग्रीन डालने से। अब आपने इसके अंदर टू ड्रॉप ब्लैक कलर के ऐड कर देने हैं, ठीक है, डार्क ग्रीन कलर बनाने के लिए आपने इसको अगेन मिक्स करना है। जैसे जैसे कलर ऐड करते जाओगे ये स्प्लिट होती जाएगी, ऐसा लगेगा ये फट गई है, हैंडल नहीं हो रही और हार्ड हो गई है। तो यहाँ पर थोड़ा सा क्लिप मिस हुआ लेकिन मैं आप लोगों को गाइड कर देती हूँ। मैंने मज़ीद ग्रीन कलर ऐड किया और क्या किया अभी बताती हूँ। गरम गरम ऑयल लेके मैंने इसके अंदर मिक्स करती गई थी और कलर ऐड करती गई थी।
इस तरह से। तकरीबन इसके अंदर one and half table spoon जो है ना आप लोग ऑयल डाल सकते हो, टू फिफ्टी ग्राम आपकी अगर चॉकलेट है तो। ये देखो गरम डाली है ना तो मुझे माइक्रोवेव करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और ये बहुत देर तक इसी तरह रहेगी, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल नहीं होगी, बार बार आपको गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर बाय चांस आप लोगों के पाइपिंग बैग में डाली है वो गर्म ठंडी हो गई तो आप लोग उसको माइक्रोवेव कर लो, ठीक है, या डबल बॉयलर पे आप लोग उस शॉपर को रख दो तो वो मेल्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखो कुछ मैं ग्रीन की बेस दे रही हूँ और कुछ की मैंने वाइट की बेस दी है। टॉपिंग ग्रीन दूंगी और जिसकी ग्रीन टॉपिंग दी है उसकी वाइट बेस बनाई है उसकी वाइट टॉपिंग करूँगी, ठीक है। सो अब देखो इसकी, देखो माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से कितनी ज़बरदस्त लग रही है वाइट चॉकलेट। आप लोगों को लग रहा है कौन से इसके अंदर कलर्स डाले हैं, तो मैंने लिक्विड ही इसके अंदर ऐड किए हैं, ठीक है। ये छोटे छोटे ट्रिक्स थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए, ठीक है। अगर कभी इस तरह से हो ना वाइट चॉकलेट या आपसे हैंडल नहीं हो रही हो तो गरम गरम खौलता हुआ जो ऑयल है ना, मतलब अच्छा वाला गरम, वो आप थोड़ा सा ऐड कर दोगे और अच्छे से मिक्स कर दोगे फ़ौरन से, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो यहाँ पर हमने doughnuts को डेकोरेट कर दिया और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इतना प्यारा लुक लग रहा था और इतना ज़बरदस्त लग रहे थे। आप लोग ज़रूर से बनाएं, चौदह अगस्त आने वाली है, घर वालों के लिए, बच्चों के लिए, या आप लोग ऑर्डर वर्क कर, वर्क करते हैं ना, उसके लिए doughnuts के ना इस तरीके से आप लोग बनाएँ, सजाएँ उसको, बहुत प्यारा लगेगा। और आप सबको जश्न आज़ादी चौदह अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, बुरी नज़रों से बचाए और अल्लाह पाक सबकी इज़्ज़तों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। से ये doughnuts हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। आपने 25 मिनट का इसको रेस्ट देना है। जैसे ही 25 मिनट कंप्लीट हो जाएंगे ऑटोमेटिकली ये सारी हमारी टॉपिंग जो है ना वो हार्ड हो जाएगी। तो फिर आपने क्या करना है, जब ये ठंडी हो जाए तो आप सिंगल सिंगल को क्लिंग रैप में रैप करोगे और एयर टाइट बॉक्स में डाल के फ्रिज में रख दोगे। क्लिंग रैप उतारेंगे, माइक्रोवेव करेंगे एक मिनट के लिए और बच्चों को दे देंगे। पंद्रह दिन तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे अगर अच्छी कूलिंग में आप लोग इसको फ्रिज में रखेंगे। I hope ये रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। ज़रूर इंजॉय कीजिएगा, बनाकर इस रेसिपी को मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और इस छोटी सी रेसिपी को बनाकर तो मुझे फीडबैक देना। अल्लाह हाफिज़।